स्पष्ट है कि राष्ट्रीय जनता दल जो है हिंदू विरोधी, सनातन विरोधी पार्टी है। बिहार को करबला बना देने की बात करती है। रामायण पर प्रश्न उठाया जाता है इनके पार्टी के द्वारा और इनके नेता जो बिहार के डिप्टी सीएम हैं, वो भी मौन रह जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इनकी पार्टी की विचारधारा क्या है। हिंदू विरोधी और सनातन विरोधी जो इनकी नीति है, वो अब भी जारी है। तो पहले तो अपने पार्टी में फरिया लें कि आदरणीय शिवानंद तिवारी जी बिहारी हैं या विदेशी हैं, तो पहले तय कर लें आपस में। तो आप बिहार में सत्रह साल से आप बताइए कि क्या उपलब्धि है, उपलब्धि बताइएगा ना। आप जहरीली शराब से सैकड़ों मौत हुई और इसी सदन में जब आपने कहा कि जो पिएगा वो मरेगा, बताइए तो भला कोई शराब पी के मर जाए और सरकार उसको मुआवजा देगी? लेकिन अभी अपने ही वक्तव्य से आप पलट गए।
नमस्कार, मैं हूँ कुमार मृणाभ और आप देख रहे हैं Ferret Out न्यूज। अभी हमारे साथ जो शख्स हैं वो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ अपने दर्शकों को कि हमारे साथ अभी चंदन सिंह है, RLJP के प्रदेश प्रवक्ता। आइए इनसे बात करते हैं। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका Ferret Out.
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, मैं आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि केंद्र में आपकी सरकार है, फॉरेन मिनिस्टर आपके हैं, ब्राह्मणों के लिए वीजा कब उपलब्ध करवा रहे हैं?
<laughs> देखिए, ये बिहार में एक पार्टी है राष्ट्रीय जनता दल, और ये नब्बे के दशक से बिहार के समाज में ताने बाने में जहर बोने का काम कर रही है और लगातार इनके पार्टी से कोई नई ये एक आवाज़ नहीं उठी है, ये बहुत पुरानी इनकी मांग है। जबकि ये नहीं बता पाते हैं कि इनके नेता ए टू जेड की बात करते हैं, सब समाज की बात करते हैं और उसके बाद शिवानंद तिवारी जी को इस तरीके से बेइज्जत करने का काम करते हैं ये लोग, मनोज झा को बेइज्जत करने का काम करते हैं जब अपने ही पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को विदेशी बता देते हैं। तो लगातार आता है तुष्टिकरण की चूंकि राजनीति करती है इनकी पार्टी, मंडल बनाम कमंडल की बात करती है, दस परसेंट बनाम नब्बे परसेंट की बात करती है, बिहार को करबला बना देने की बात करती है, रामायण पर प्रश्न उठाया जाता है इनके पार्टी के द्वारा और इनके नेता जो बिहार के डिप्टी सीएम हैं वो भी मौन रह जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इनकी पार्टी की विचारधारा क्या है। हिंदू विरोधी और सनातन विरोधी जो इनकी नीति है वो अब भी जारी है। तो पहले तो अपने पार्टी में फरिया लें कि आदरणीय शिवानंद तिवारी जी बिहारी हैं या विदेशी हैं, तो पहले तय कर लें आपस में, उसके बाद फिर हम लोग भी अपना जो है वक्तव्य देंगे।
लेकिन ये जो सिलसिला है, जैसा आपने बताया कि सनातन विरोधी हैं, ये अफवाहों का बाजार, ये चर्चाओं का बाजार अभी और ज़्यादा गर्म तब हमें मिला जब।
bageshwardham वाले बाबा जी जिन्हें dhirendrakrishnashastri के नाम से हम लोग जानते हैं, वो आने वाले हैं बिहार। और जो वन एवं पर्यावरण मंत्री tejpratapyadav हैं वो स्पष्ट कहते हैं कि अगर हिंदू मुस्लिम किया तो उनके, उनका घेराव होगा। उन्हीं की पार्टी के जगदानंद सिंह कहते हैं कि वैसे बाबाओं को तो जेल में होना चाहिए था। तो उन सारे विरोधों के बावजूद उन पे केस भी होता है, उनको आने से रोका भी जाता है, तो उसको लेकर आपका और आपकी पार्टी का क्या रुख?
देखिए, धर्म जो है हर एक व्यक्ति का अपना इंडिविजुअल मानने का चीज़ है। आपकी इच्छा आप माने, आपकी इच्छा आप ना माने। हम लोग का जो संविधान है ये किसी पर फोर्स नहीं करता है, आप मानिए इंटरनली जो आपकी इच्छा है। लेकिन जहाँ तक बात है कि एक कथावाचक हैं, बाबा bageshwardham के नाम से प्रसिद्ध हैं, वो बिहार आ रहे हैं और उनके आने के पहले सरकार अपनी मंशा जाहिर करती है कि भाई ये तो हिंदू मुसलमान करते हैं, जबकि ऐसा कोई साक्ष्य नहीं है अभी तक। अभी तक कहीं भी कोई उनके लिए उपद्रव हुआ हो, ऐसा कहीं कोई मीडिया में भी खबर नहीं चला है। तो एक जो सनातन की बात करता हो, हिंदू धर्म की बात करता हो, बस विरोध करना है। इसलिए विरोध करना है कि आपको किसी धर्म विशेष को खुश करना है, इसलिए आप विरोध करते हैं। इसलिए उनके प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जगदानंद सिंह का बयान आया, शिवानंद तिवारी का बयान आया या tejpratapyadav का बयान आया, ये इसी संदर्भ में है। क्योंकि इनका जो एम वाई वोट समीकरण है वो उसी हिसाब से है। तो ये तो समझ रहे हैं कि भाई इसका विरोध करेंगे तो एक खास धर्म के लोग इनके साथ जुड़ेंगे, तो ये मैं कतई से सही नहीं मानता हूँ इसे।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि क्या ऐसा संभव है कि अगर हिंदुओं को सनातन धर्म के जो बाबा हैं, जो धर्माचार्य हैं, जो धर्म के प्रचारक हैं, उनको अपमानित किया जाए तो दूसरे धर्म या मजहब के लोग खुश होते हैं इन चीज़ों से?
देखिए, ये बाबा bageshwardham का ही सिर्फ विरोध नहीं कर रहे हैं, ये तमाम देश के साधु संत और ऋषियों का अपमान कर रहे हैं और इनका ये एजेंडा है, ये एजेंडा पहले ही सेट कर चुके हैं। जब आप कथा के लिए पटना के गांधी मैदान का आवंटन आप नहीं करते हैं और आप हवाला देते हैं कि मेट्रो का काम चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, जबकि इसी गांधी मैदान में ईद की नमाज होती है, इसी गांधी मैदान में कई मेलों का आयोजन होता है, इसी गांधी मैदान में रैलियां होती हैं, कई तरह के आयोजन बराबर होते रहते हैं। लेकिन सरकार जब इसका आवंटन नहीं करती है तो मंशा स्पष्ट है।
वो पहले ही तय कर चुके हैं कि भाई आप सनातन का प्रचार कीजिएगा, हिंदू धर्म का प्रचार कीजिएगा, राष्ट्र एकता का प्रचार कीजिएगा, आप घर वापसी की बात कीजिएगा, तो ये कहीं से वर्तमान सरकार को रास नहीं आएगा। अभी तो हमने सुना कि मुजफ्फरपुर में किसी ने आचार्य धीरेन्द्र शास्त्री जी पर भी केस कर दिया है। तो ये आप समझ लीजिए कि मानसिकता क्या है। ये अब इस तरीके की ओछी राजनीति पर उतर आए हैं। अभी आप देखिए देखिए उनके मानने वाले देश में करोड़ों लोग हैं। आपकी इच्छा अगर आप नहीं विश्वास करते हैं तो आप मत सुनिए, लेकिन कहीं से अगर आप कहिएगा कि सद्भावना उनके आने से बिगड़ेगी तो ओवैसी आए तो वो तो बड़ा शांति दूत थे। हैं? आपके नेता बयान देते हैं कि अमन और का पैगाम इस्लाम धर्म है, लेकिन वहीं आप जो है कि हिंदुओं को आप गाली देने का काम करते हैं। तो देखिए बिहार की जनता को ये तय करने का अधिकार दीजिए। इसी पटना शहर में ना अतीक अमर रहे के नारे लगते हैं। उस समय उस समय तेज प्रताप अपने मुंह में फे, फेविकॉल डाल के बैठ जाते हैं, क्यों नहीं बोलते हैं?
मैं अगला सवाल वही करने वाला हूँ।
आदरणीय जगदानंद सिंह क्यों नहीं बोलते हैं? बोलना चाहिए उनको बिल्कुल। कहाँ कहाँ आप बात कर रहे हैं? ये स्पष्ट है कि राष्ट्रीय जनता दल जो है हिंदू विरोधी, सनातन विरोधी पार्टी है और इनका वही एक एजेंडा चलता है। तो इनके विरोध करने से कुछ होने वाला नहीं है। तमाम जो बिहार के लोग हैं, तेरह करोड़ आवाम है, वह बाबा का स्वागत कर रही है। और देखिएगा एक एक अथाह समुंदर नजर आएगा वहां पर कथा सुनने के लिए।
अच्छा, एक सवाल और इसी से जुड़ा हुआ, आपने बात की धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के साथ साथ जो अन्य प्रचारक हैं उनके अपमान की भी, हमने बात की जो अभी ब्राह्मणों पे जो सवाल उठाया गया उस पर भी, लेकिन ये सिलसिला रुकता नहीं है। कभी जीतन राम मांझी उन्हें गाली देते हैं, कभी रामायण रामचरितमानस पे सवाल उठाया जाता है, कभी ब्राह्मणों को विदेश भेजा जाता है। तो ये सिलसिला कब रुकेगा और इसको लेकर आपकी पार्टी क्या कुछ करने वाली है, कहीं आवाज उठाने वाली है?
ये देखिए, जब पढ़े लिखे लोगों के मस्तिष्क में अगर कचरा भर जाए तो वो इस तरीके का जो है कि समाज में द्वेष फैलाने वाली बात करते हैं। आप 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 बात कर रहे हैं जीतन राम मांझी जी का।
इसका मकसद क्या हो सकता
जीतन राम मांझी जी बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और मुख्यमंत्री जो व्यक्ति रहा हो, जब वो ब्राह्मणों के बारे में द्वेष वाली बात कहते हैं तो बड़ा आश्चर्य होता है। और फिर अपनी ही बात से पलट जाते हैं कि मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूँ, उसके लिए कह रहा हूँ जो झूठ पाखंड करता है। देखिए, पांचों उंगली जो होता है एक समान नहीं होता है। किसी भी जाति, धर्म, मजहब या संप्रदाय में सब में भिन्न भिन्न और तरह तरह के लोग होते हैं। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर एक बाबा अगर उनका आचरण समाज में अगर अच्छा नहीं रहा है तो आप सबका उसी तरीके से आप कंपेयर कीजिएगा कि ये भी शायद उसी तरीके से होंगे। तो जनता के पास अधिकार है कि वह किस बाबा का फॉलोअर बने बने या ना बने, उनके पास उनका अधिकार है। आप जनता पे छोड़ दीजिए। और वो देखिए, वो कथावाचक हैं, आप निशाना बना रहे हैं, आप अपनी गंदी राजनीति का, का जरिया बना रहे हैं bageshwardham महाराज को।
लेकिन किसी जाति विशेष को गाली देना।
आप वो ना बनाइए। आप अगर उनका कथा सुनना चाहते हैं तो जाके उनके दरबार में कथा बहुत शांतिपूर्वक सुनिएगा। वो राजनीति से बिल्कुल अलग है। राजनीति में उनको घसीटना ये ओछी मानसिकता का प्रतीक है, मैं मानता हूँ।
एक अंतिम सवाल सर, बात रोजगार की है। अभी जितने शिक्षक हैं, पहले तो शिक्षक अभ्यर्थी लाठियां खाते थे, अब जितने शिक्षक हैं, चूंकि उन्हें भी बीपीएससी के एग्जाम का जो हवाला दिया गया है, उन्हें अब बीपीएससी के एग्जाम देने होंगे राज्यकर्मी बनने के लिए। विरोध में कल सारे जिले में उनका प्रदर्शन था। इसमें जो शिक्षा मंत्री हैं, उनके जो चाचा जी हैं, वो भी उनका विरोध कर रहे थे। हालांकि चाचा जी जब रामचरितमानस की बात थी तो वो सब समर्थन में थे उनके, लेकिन अब वो भी विरोध कर रहे हैं। हर जगह शिक्षकों, शिक्षक में आक्रोश है, जितने भी शिक्षक हैं वो आक्रोशित हैं। इसको लेकर क्या कुछ होने वाला है या शिक्षकों को अब वैसे ही प्रताड़ित किया जाएगा? क्योंकि यही शिक्षक हैं जिनके दम पर, जिनकी काबिलियत पे पिछले 15-16 साल से नीतीश कुमार की सरकार वाहवाही लूट रही है।
देखिए, राज्य सरकार को शिक्षकों की पीड़ा से कोई लेना देना नहीं है। मैंने पहले भी कहा था और पुनः कह रहा हूँ, बिल्कुल मतलब नहीं है कि शिक्षकों को की नियुक्ति सामान्य रूप से हो जाए, राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाए, उनको सही समय पर वेतन मिले और उनके जो बाकी मांगे हैं उनको भी पूरा किया जाए। जिस राज्य का मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनने की लालसा में कई राज्यों का हेलीकॉप्टर दौरा करता हो, जिसके पास समय नहीं हो अपने राज्य के समस्याओं के निदान के लिए, जिस राज्य का उप मुख्यमंत्री लैंड फॉर जॉब मामले में ईडी और सीबीआई का चक्कर लगाता हो राज्य से बाहर, तो आप सहज समझ सकते हैं कि यहाँ पर वर्तमान जो सरकार है इसको पीड़ा नहीं है। तो आंदोलन सड़क, पूरे बिहार में आंदोलन हुआ। आप बहुत करेंगे, जब पटना पहुंचेंगे तो आपको राज्य सरकार के द्वारा लाठी मिलेगी। यही शुरू से मिलता आया है और आखिर में भी यही मिलेगा। मंशा ही नहीं है, ये मंशा नहीं है कि शिक्षकों को ये अस्थायी करें, ये मंशा है कि बीपीएससी के माध्यम से इसको उलझा दिया जाए। अभी रिटेन एग्जाम का है, अंत में आप देखिएगा कि इसमें वाइवा भी जुड़ जाएगा। तो कई तरह के पेच हैं। सरकार सिर्फ चाहती है कि 2024 तक किसी भी तरीके से शिक्षकों का, अभ्यर्थियों का विरोध उसको ना झेलना पड़े। ये समय काट रही है सरकार, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। क्योंकि जिसको निर्णय लेना होता है वह निर्णय लेके एक कलम से कर देता है। यहाँ सिर्फ टालने के लिए आयोग, बीपीएससी, फलाना ढिमकाना, यही सब है।
अच्छा, मैंने अंतिम सवाल बोला था, लेकिन एक सवाल और।
नीतीश कुमार के दौरे और विपक्षी एकता को लेकर एनडीए में कहीं खलबली या डर तो नहीं है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, जब आप किसी वर्तमान प्रधानमंत्री के लिए जब आप एक गठजोड़ बनाते हैं और एक लीडर को आप जब सामने रखते हैं तो कंपेयर होता है। मान लीजिए नीतीश कुमार जी भी सत्रह साल से हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी पहले गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं 2014 से देश के प्रधानमंत्री हैं। तो हम लोग कंपेयर करेंगे, देखेंगे कि कौन कितना सक्षम है, काम किया है। तो आप बिहार में सत्रह साल से आप बताइए कि क्या उपलब्धि है, उपलब्धि बताइएगा ना। आप जहरीली शराब से सैकड़ों मौत हुई और इसी सदन में जब आपने कहा कि जो पिएगा वो मरेगा, बताइए तो भला कोई शराब पी के मर जाए और सरकार उसको मुआवजा देगी? लेकिन अभी अपने ही वक्तव्य से आप पलट गए। बिहार में लगातार अब जो व्यवसायियों के प्रतिष्ठान से लूट होती रही, यहाँ से पलायन लोग करते रहे, यहाँ के नौजवान शिक्षित जो बेरोजगार हैं वो बिहार से बाहर जाकर रोजगार ढूंढते रहे। कल भी, अब दो दिन पहले की घटना है, लुधियाना में गैस रिसाव हुआ है सीवर का और वहाँ सात लोग मरे हैं, बिहार के ही हैं।
हर जगह मरने वाले में हमारे यहाँ के लोग होते हैं,
बिहार के ही लोग होते हैं। मुख्यमंत्री का आया क्या बयान? चार लाख राहत कोष से आप पैसा तो दे देते हैं, लेकिन एक वक्तव्य आपका नहीं आया कि दुर्भाग्य है, मेरी गलती है कि आपको कमाने के लिए बिहार से बाहर आपको जाना पड़ता है। क्यों? आप नब्बे के दशक को याद दिलाते थे पहले कि जंगल राज, देखिए किस तरीके से जंगल राज है। आज उसी जंगल राज की गोद में आप जाकर बैठ गए हैं। आप, आपके राजनीतिक मित्र आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हैं, पता है ना कि किस केस में उन उन पर लैंड चारा घोटाला का मामला।
तो वो तो आप लोगों ने उन्हें फंसाया है।
नहीं, अब अब तो ये तो कोर्ट, देखिए न्यायालय पे कोई अगर टीका टिप्पणी करता है तो मैं इसको उचित नहीं मानता हूँ, लेकिन है इनके इनके सहयोगी हैं। यही नब्बे के दशक को चिल्ला चिल्ला कर मुख्यमंत्री जी कहते थे और जनता भी इसी इनको मैंडेट दी कि ये जंगल राज का एक ऑप्शन बन के आए थे उसके खिलाफ में। आज उसी जंगल राज की गोद में जाकर माननीय मुख्यमंत्री जी बैठ गए हैं। सब पे भ्रष्टाचार का है, क्या ममता बनर्जी के भतीजे पर भ्रष्टाचार के दाग नहीं है? अखिलेश पे भी हैं। केसीआर जब रैली करते हैं तो वहां नीतीश कुमार जी को नहीं बुलाते हैं। पहले घूम रहे हैं, घूम के चूंकि देखिए सरकार का हेलीकॉप्टर है और सरकार का पैसा है, पहले उसका पूरा इस्तेमाल कर लें। केजरीवाल से जाके मिलते हैं, केजरीवाल पे देखिए भ्रष्टाचार के कितने दाग लगे हैं, सिसोदिया हो या उनके सत्येंद्र जैन हो या और भी लोग हों, सब जेल के अंदर पड़े हुए हैं। अब कह लीजिए कि भाई आपको फंसाया जा रहा है, आप कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी का ऑप्शन वर्तमान में देश में दूसरा कोई नहीं है।
देश का सशक्त नेतृत्व कर रहे हैं। वो चाहे उज्ज्वला योजना हो, जनधन अकाउंट हो, कई तरह के योजना है, गिनवाया नहीं जा सकता है, असंख्य है और देश चारों तरफ से सुरक्षित हुआ है।
तो सुना आपने, अभी हमारे साथ थे RLJP के प्रवक्ता चंदन सिंह जी। आप इनकी बातों से कितने सहमत या असहमत हैं, हमें कमेंट्स के माध्यम से सूचित करें। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Ferret Out न्यूज़। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।